नमस्कार, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel legal advisor AM में। आज इस वीडियो में हम लोग जानने का प्रयत्न करेंगे कि क्या किसी सुसाइड नोट में किसी व्यक्ति का नाम होना ही अबेटमेंट टू सुसाइड अपराध के पूर्ण होने के होने के लिए और उस व्यक्ति का उस उकसाव के लिए जिम्मेदार होने के लिए पर्याप्त है अथवा नहीं। और यह हम डिस्कशन करेंगे पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट के एक मामले में दिए गए निर्देश के अनुक्रम में। लेकिन इससे पहले कि हम यह डिस्कशन प्रारंभ करें, आपसे निवेदन है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो तुरंत फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए ताकि आने वाले वीडियोस की फर्दर अपडेट्स आप तक पहुंचे। वीडियो को अंत तक देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए, स्किप करके मत देखिए, नहीं तो जानकारी आपसे छूट सकती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, हम आज बात कर रहे हैं उस केस की जिसका टाइटल है Ravi Sahni versus state of Haryana and Punjab. इस मामले में सोनीपत जिला न्यायालय ने मई 20 मई 2022 को रवि को अबेटमेंट टू सुसाइड के लिए दोषी करार दिया था। उसे पाँच साल के सख्त कारावास की सज़ा सुनाई थी, केवल इस आधार पर कि जो मृतका थी उस सुसाइड नोट में रवि का नाम था और उसी आधार पर कोर्ट ने की सुसाइड नोट में नाम है तो वह अबेटमेंट टू सुसाइड के लिए जिम्मेदार है और यह अपराध इसी कारणवश हुआ क्योंकि उसने अबेट किया था। जबकि जो याची था, याची का यह कहना था, जो रवि थे, रवि का यह कहना था कि जो पीड़िता की मौत हुई है वह विषाक्त पदार्थ पीने से हुई है और इसमें किसी का अबेटमेंट जैसा कुछ व्यवहार रहा ही नहीं है, ना तो ऐसा कोई कारण हुआ है कि वह अबेटमेंट करे। तो इस विषय को देखते हुए ऑनरेबल हाई कोर्ट ने उस जो जिला न्यायालय की का निर्णय था उसके विरुद्ध अपील को मंजूर किया और उन्होंने मामले के मेरिट और डिमेरिट को देखते हुए यह ऑब्जर्व किया और यह डायरेक्ट किया साथ में कि किसी व्यक्ति को केवल इस आधार पर कि उसका नाम उस सुसाइड नोट में है, इसी केवल इसी आधार पर ही उसे अबेटमेंट टू सुसाइड यानी कि आत्महत्या के लिए उकसाना, इस अपराध के लिए दोषी सिद्ध नहीं किया जा सकता, उसे सज़ा नहीं दी जा सकती है। उसके लिए सबसे पहले ये आवश्यक है कि जो घटना हुई है और जो व्यक्ति है उस दोनों के आपस में रिलेशन क्या है, जो व्यक्ति मृतक है और जिस व्यक्ति के ऊपर इल्ज़ाम है उन दोनों के बीच में आपस में रिलेशन क्या है, दोनों के बीच में पूर्व में क्या संबंध रहे हैं, कैसे संबंध रहे हैं, और साथ ही साथ एक हैंड राइटिंग एक्सपर्ट की भी आवश्यकता उसमें पड़ सकती है और उसकी राय लेना भी आवश्यक है कि क्या जो उसने सुसाइड नोट लिखा है, उस सुसाइड नोट को लिखते समय वो किसी प्रकार के फियर में थी, भय में थी, या उसने अपनी स्वेच्छा से लिखा है। और साथ ही साथ यह भी उसमें देखना आवश्यक रहता है कि जो सुसाइड नोट में उस व्यक्ति का नाम है, क्या वो प्रारंभ से वह नाम था या बाद में वह नाम ऐड किया गया है। यह सारी चीज़ें देखने के बाद, डिस्कशन करने के बाद ही किसी व्यक्ति को आप अबेटमेंट टू सुसाइड यानी कि आत्महत्या के लिए उकसाने के लिए दोषी ठहरा सकते हैं। अगर हम जानने का प्रयत्न करें कि आत्महत्या के लिए उकसाने के लिए दोषी का क्या होता है यह अपराध, तो जब भी कोई व्यक्ति आत्महत्या करता है या आत्महत्या करने का प्रयत्न करता है, वह किसी भी माध्यम से यह प्रस्तुत कर देता है कि किसी व्यक्ति के कहने पर ही या किसी व्यक्ति के डराने धमकाने के उपरांत ही वह ऐसा कदम उठा रहा है, या ऐसी घटना से किसी व्यक्ति का डायरेक्ट लिंक सिद्ध हो जाता है और कुछ साक्ष्य उसके विरुद्ध मिल जाते हैं, तो यह माना जाता है कि उसने उस घटना में अबेटमेंट किया है उस व्यक्ति को आत्महत्या करने के लिए। तो यह विषय था और इस विषय पर पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट का यह निर्णय था, जिसको आप सभी लोगों को जानना बहुत ही आवश्यक है। और इस इस बात को आप एकदम स्पष्ट करके रखिए कि Ravi Sahni versus state of Haryana के मामले में state high court of Punjab and Haryana ने स्पष्ट कर दिया है कि केवल सुसाइड नोट में नाम होने के आधार पर ही किसी व्यक्ति को अबेटमेंट टू सुसाइड अपराध के लिए अपराधी नहीं सिद्ध किया जा सकता है, दंडित नहीं किया जा सकता है। इस आधार पर उन्होंने उनकी जो पाँच साल की सज़ा थी उस सज़ा को रद्द किया और उन्हें तुरंत तत्काल प्रभाव से जेल से रिहा करने का आदेश दिया। धन्यवाद।